दोस्तों, आज मैं आपसे बात करने वाली हूँ कुछ मुद्दों पर। भावनाओं से जुड़े हुए लोग जो भावनात्मक रूप से कमज़ोर कमज़ोर ही कहूँगी मैं, क्योंकि कुछ लोग भावनाओं में इतने ज़्यादा भावुक होते हैं, इतने ज़्यादा दिल के कमज़ोर होते हैं कि उनको कोई भी उनका यूज़ कर लेता है और उनके सीधेपन का फ़ायदा उठाकर और उनको हमेशा परेशानियों में डाल देता है। आज कुछ ऐसे ही लोगों की मैं बात करने वाली हूँ। जैसे कि आप लोग, आप में से कई लोगों के मुझे कमेंट आएंगे, मैं जानती हूँ, क्योंकि मैंने नेक्स्ट पिछले जो वीडियो जीवन पर आधारित डाले थे, जो जीवन की सच्चाइयाँ होती हैं उन पर आधारित डाले थे, कई लोगों के कमेंट्स आए थे, सेम हमारे साथ भी ये चीज़ें होती हैं, इसीलिए मैं नेक्स्ट वीडियो लेके आई हूँ। आपकी भावनाएं इतने भावुक होते हैं, भावनात्मक रूप से लोगों से जुड़े होते हैं, आप कभी भी किसी से झूठ नहीं बोलना चाहते हैं, मैं सच बोल देते हैं, चाहे वो सच आप पे इतना भारी पड़ जाए कि आपकी ज़िंदगी में उथल पुथल मचा दे, लेकिन आप झूठ कहना नहीं चाहते। आप दूसरों पर तुरंत भरोसा कर लेते हैं, आपको लगता है मैं सही हूँ तो सामने वाला भी सही है, वो मेरी भावनाओं को समझेगा। कभी कभी इसी गलत फहमी में आप लोगों से अपने सारे मन की बात कह देते हैं, लेकिन मौका पड़ने पर वो लोग आपको नीचा दिखाने से बाज नहीं आते। जब उन्हें पता चलता है आप यहाँ पे आ, मुझे यूज करना है, वहाँ पे आपका इस्तेमाल कर जाते हैं, लोगों के सामने में आपको नीचा दिखा जाते हैं, अपना महान बन जाते हैं और आप लोगों को गर्त में गिरा देते हैं। ऐसे लोगों से कैसे बचना है, सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगी। ऐसे लोगों से कि आप पहचान कैसे करें। आपके सामने लोग आते हैं, आपसे इतनी मीठी मीठी चिकनी चुपड़ी बातें करेंगे, आप ये, क्योंकि आपका मन साफ होता है, आप ये डिसाइड नहीं कर पाते हो कि मैं इस व्यक्ति को जानूं समझूं, इसके बारे में कुछ सोचूं या नहीं। आप सोचते, आपको लगता है मैं जैसा हूँ दूसरा ही मुझे मिल गया है, क्योंकि ये मेरी तरह बोल रहा है तो शायद मेरा जैसा होगा। इसी गलतफहमी में आप उस व्यक्ति को अपना जैसा समझने लगते हैं, कुछ जानने की जरूरत नहीं समझते। अपनी सारी जो आ, किताब होती ना आपकी मन की, वो खोल के उसके सामने में रख देते हैं, लो मैंने खोल दी, आप आके इसे पढ़ो। वो व्यक्ति आपकी खुली किताब को पढ़ता है, उसके बाद उसका व्याख्यान पूरी दुनिया में करता है, सब लोग उसे आपकी बातें कहता है, आपके जज्बातों को वहां पे पेश किया जाता है अलग तरीके से। लोग कहते हैं अरे वो बेवकूफ़ है, अरे वो पागल है, वो तो कुछ भी बोलता है या बोलती है, और आपकी चीज़ों को बढ़ा चढ़ाकर दूसरी जगह कहा जाता है, एक के बाद दूसरी जगह, दूसरी से तीसरी जगह। पब्लिक की, लोगों की नज़रों में आपको कहीं से भी गिराने से ऐसे लोग मौका नहीं छोड़ते। और धीरे धीरे क्या होता है, आपकी जो सामाजिक छवि होती है वो खराब होने लग जाती है। लोग आजकल ऐसा नहीं कि लोग आपसे डायरेक्ट आके पूछेंगे, लोग दूसरों के कई बातों में तुरंत आ जाएंगे और दूसरी दूसरों की बातों से पूरा अपना और मत रख देंगे कि हाँ ये व्यक्ति ऐसा है। वो जानने की कोशिश नहीं करेंगे कि वो सही है या गलत है, और वो आपको हाँ जज कर देगा और आपको गलत सिद्ध कर देगा। सबसे पहले आप लोग जो आपके नज़दीक आते हैं ना, उनको समझिए, देखिए, सुनिए, तब अपनी बातों को रखिए। हो सकता है वो किस रूप में आपसे, किस स्वार्थ से आपके पास आ रहा है और कौन सी इंफॉर्मेशन आपसे लेकर आपको नीचे गिराने वाला है। इसलिए कभी भी भावनाओं से आ, मानती हूँ मैं इसको गलत नहीं कह रही हूँ, भावनाओं, क्यों मैं खुद एक भावुक हूँ। मुझसे कई लोग पूछते हैं और तो मैं खुद ऐसी चीजें बोल देती हूँ। इसलिए ये अपनी सेफ्टी के लिए आपको बोल रही हूँ कि कम से कम इतना अपने आप को स्ट्रांग बनाए कि दूसरा व्यक्ति आपका फायदा ना उठा सके। अगर हमें कोई बोलता है तो हम, हम हिम्मत रखते कि हम जवाब दें, लेकिन आप भावनाओं से इतने जुड़े होते हो कि आपको अगर कोई कुछ बोल भी जाए आप उसे जवाब देने में भी डरते हो। तो फिर अपने आप को सेफ रखना ज़्यादा ज़रूरी है ना, तो फिर ना किसी उलझन में पड़ने की ज़रूरत नहीं है। इसी के चलते हुए आप मानसिक रूप से परेशान होते हो, आपके साथ तकलीफ होती है, दिक्कत होता है। कौन उन दिक्कतों को देखेगा? आपको खुद समझना है ना। लोग अपनी भावनाओं से खेल के आपको परेशान करके लोगों के सामने नीचे गिरा के चल देते हैं, लेकिन आप टूट जाते हो, परेशान हो जाते हो और आप दूसरों की बातों को अपने दिमाग में बिठा लेते हो। मैंने तो दिल से उस व्यक्ति को अपने मन की बात करी और उसने मुझे धोखा दिया, बाकी मानसिक रूप से आप परेशानियों में चले जाते हो। तो भाई जो आपका हुआ ही नहीं, जिसने पहली बार में आपकी चुगली करनी शुरू कर दी, आपका लोगों से कहना शुरू कर दिया, तो उसके लिए फील कैसा, उसके लिए सोचना कैसा, उसके लिए टेंशन कैसा? सबसे पहले सवाल मेरा आपसे ये है, अगर आप भावनात्मक रूप से जुड़े हो, व्यक्ति तब तक नहीं कहेगा आ, किसी से जब तक आप खुद नहीं चाहोगे। अगर वो व्यक्ति आपकी बात बिना आपकी परमिशन के दूसरे लोगों तक पहुंचा रहा है तो वो आपका अपना नहीं हो सकता, ना ही आप कभी भावनाओं से जुड़ा हो सकता है। इस चीज को समझने की शक्ति रखिए। इंसान के अंदर दो आंखें होती ना इंसान के शरीर में, उनसे तो वो देखता है दुनिया में, लेकिन एक मन की भी आंख होती है। मन की वो शक्ति है जिससे आप व्यक्ति को पहचान सकते हो, व्यक्ति की पहचान कर सकते हो कि उसके दिमाग में क्या चल रहा है, वो आपके लिए क्या कर सकता है। आप पहली बार में पूरी खुली किताब खोल के रख देते हो जिसे इंसान खुले तरीके से यूज करता है, और उसके बाद वो कभी भी आपके दुख के समय, परेशानी के समय जब उसे आप लगेगा कि आप उसके किसी काम के नहीं हो, वहां पे आपकी उस खुली किताब का खुलकर फायदा उठाता है। इसलिए कभी भी अपनी जिंदगी को का किसी को मजाक मत बनने दो, किसी को फायदा मत उठाने दो। आपकी जिंदगी इतनी सस्ती नहीं है कोई भी आके उसे डुबकियां लगा के चला जाए और कोई भी आके आपकी जिंदगी का मजाक बना के रख दे, क्योंकि ये जीवन बहुत बेशकीमती है, इसकी कोई कीमत नहीं है और ये आपके हाथ में होता है अपने जीवन को कितना ज़्यादा आप मजबूत बना सकते हैं, कितना ज़्यादा आप अपने जीवन का सही यूज़ कर सकते हैं, कितना हाँ अपने अपने अनुभवों से, अपने काबिलियत से लोगों को हेल्प ज़रूर करो, जहाँ तक मुझे लगता है। लोगों की मदद ज़रूर करो, लेकिन किसी को गिराने का काम मत करो। मैं उन लोगों से भी कहूँगी जो ऐसी नीयत रखते हैं, दूसरों की भावनाओं का, दूसरों की जो सोच होती है ना, उसे कमज़ोरी जो लोग कहते हैं उसका मजाक उड़ाते हैं। मैं उन लोगों से भी कहूँगी कभी किसी के जज्बातों से खेलते हो तो कम से कम इतना याद रखो, दूसरे की भी भावनाएं हैं, वो आहत होती हैं, वहाँ से जो आह निकलती है ना वो सीधे लगती है हाय जिसे कहते हैं। तो ऐसी बददुआएं कभी किसी की ना ले, किसी का दिल दुखी ना करे। अगर हो सके कोशिश तो किसी का भला कर दे, नहीं कर सकते तो किसी को कम से कम इतना परेशान ना करे, वो बेचारा दुखी हो जाए, उसके अंदर से एक आह निकले। और कहते ना, गरीब की और सच्चे इंसान की आह तो बड़े दुआ से भी ज़्यादा बददुआएं लगती है, इसलिए कभी भी किसी की बददुआएं ना ले। और दोस्तों thank you, आपने बहुत सारा प्यार दिया, आपने पसंद कर रहे हो आप मेरी वीडियो, और अगर आपको पसंद आती है तो डेली सुबह आठ बजे मेरा वीडियो आता है। चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आ सके, आप नेक्स्ट वीडियो तक पहुंच सको। मैं मंजू विश्वकर्मा हल्द्वानी उत्तराखंड से महिलाओं के लिए, भाई बहनों के लिए एक गाइडलाइन लाती हूँ, एक मोटिवेशन लाती हूँ कि आप अपने जीवन में अगर कुछ प्रॉब्लम्स है तो उसको मैं समाधान कर पाऊँ। मेरी कमियाँ मेरी वीडियो में नजर आती तो मुझे कमेंट्स के माध्यम से ज़रूर बताइएगा ताकि मैं इस पर और सुधार कर सकूँ। एक कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा ताकि मैं भी मोटिवेट हूँ और फिर से नया मोटिवेशन आपको अपने ज़िंदगी के, अपने जो जीवन के जो मेरे अनुभव है सच्चे, वो मैं आपके बीच ला के रखूँ। तो thank you, दिल से धन्यवाद आपका इतना प्यार देने के लिए, तहे दिल से शुक्रिया, thank you, धन्यवाद। और भगवान की कृपा सदैव आप पर बनी रहे, सुरक्षित रहे, ऐसे लोगों से बचे रहे। Thank you, तहे दिल से धन्यवाद।